हेलो चिल्ड्रन, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? ओके, आप सब एकदम अच्छे होंगे। ओके, तो आज हम हिंदी की नोटबुक में सबसे पहले डेट डालेंगे और हिंदी की नोटबुक में आज हम शब्द बनाओ करेंगे। ओके, तो अभी तक हमने अ से लेकर उ, बड़ा उ, अ से लेकर बड़ा उ की मात्रा तक हमने सीखा। ओके, तो आज हम मिक्स में सभी साथ में शब्द बनाओ जो है अ से लेकर बड़ा उ की मात्रा तक करेंगे। ओके, यस, चलो रेडी। फर्स्ट में है क प्लस धन। ओके, जोड़ना है उसको धन बोलते हैं। क धन म धन ल। तब क्या आएगा यहाँ पे हमको पता है, आपने आगे भी कर चुके हैं। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे लाइन करनी है सिरो रेखा ऊपर की, फिर लिखना है क, दूसरे शब्द है वर्ण है म, फिर है ल। यस, तो आपको क्या शब्द बन गया? क म ल, कमल। ओके, इसी प्रकार आगे सभी करना है। दूसरा नंबर है त प्लस ल, त में ल को जोड़ना है, सॉरी त में त प्लस आ की मात्रा है, सॉरी त प्लस आ की मात्रा प्लस ल प्लस आ की मात्रा। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले त, त में क्या जोड़ेंगे? आ की मात्रा। यस, तो बन गया ता। उसके बाद है ल, ल करेंगे, ल में क्या जोड़ेंगे? आ की मात्रा, तो बन गया ला। अब हम इसको दोनों को एक साथ कैसे बोलते हैं? ताला। मुंह को ऐसे खोल के बोलेंगे ताला, ताला। ओके, नेक्स्ट है ध। ध पर लाइन करनी है, सबसे लंबी लाइन करनी है आपको, ऐसे नहीं कि छोटी छोटी लाइन करनी है, सबसे पहले ऐसे लंबी लाइन करनी है। ध, ध में जोड़ेंगे ई की मात्रा। ई की मात्रा किसमें लगेगी? न में। न के सामने ई की मात्रा है, छोटा ई की मात्रा, तो न में लगेगी, तो ई की मात्रा फिर न में लगेगी। ओके, न में जुड़ा हुआ ध, न में ई की मात्रा नी, फिर है य, य फिर आ की मात्रा, तो या। धनिया, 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 धनिया। नेक्स्ट है म, म के बाद है छ, छ के बाद है ल, ल के बाद में है ई की मात्रा, ल में जुड़ा जोड़ना है। किसके बाद है? ल के बाद ई की मात्रा है तो ल में जुड़ेगी, तो ल में जोड़ के लिखेंगे बड़ा ई की मात्रा ली। यस, तो क्या शब्द बन गया? मछली, मछली। नेक्स्ट है ग, ग में, ग के बाद है उ की मात्रा तो ग में जुड़ेगी। ग के बाद छोटा उ की मात्रा है तो ग में छोटा उ की मात्रा गु, फिर है ल। ल के बाद क्या है? यस, आ की मात्रा, तो ल के बाद आ की मात्रा लगानी है, ला, फिर है ब। तो क्या बन गया? घ में उ की मात्रा गु, ल में आ की मात्रा लाब, गुलाब, गुलाब। नेक्स्ट है प, शिरोरेखा करनी है ऊपर में प। प के बाद बड़ा उ की मात्रा है तो प में लगेगी पू, फिर है ज, ज हो गया, ज के बाद आ की मात्रा है तो ज में जोड़ेंगे, ज में आ की मात्रा जा, प में उ की मात्रा पू, ज में आ की मात्रा जा, पूजा। नेक्स्ट है ग, ग में उ की मात्रा, ओके तो लाइन करनी है ग। अब ग के बाद छोटा उ की मात्रा है तो ग में जुड़ेगी गु। अब है बड़ा ई की, सॉरी छोटा ई की मात्रा ड, ड में छोटा ई की मात्रा आगे है तो ड में जुड़ेगी, ओके। ग में उ की मात्रा, फिर ड में ई की मात्रा, तो पहले लाइन ड़ी, फिर य है, य, य में आ की मात्रा या, ग में उ की मात्रा गु, ड़ में ई की मात्रा डी, य में आ की मात्रा या, गुड़िया, गुड़िया। ओके, नेक्स्ट है क। क के बाद री की मात्रा है, सी जैसी होती है री की मात्रा, क में बाद में है, क के बाद में है री की मात्रा, तो लिखेंगे क, क में री की मात्रा क्री, फिर है श, फिर है क, कृषक, कृषक। ओके, तो हम अब क्या करेंगे आज नोटबुक में हेडिंग डालेंगे शब्द बनाओ। शब्द बनाओ में है आज अ से लेकर बड़ा ऊ की मात्रा वाले सभी शब्द जो होती है, मात्रा होती है अ से लेकर बड़ा ऊ की मात्रा, वो सभी एक साथ दिया हुआ है। तो आपको एक साथ कैसे समझ में आएगा, वो आपको इसी तरह करना है, तो आपको ये आ जाएगा। ओके, सब साथ में है, अ से लेकर बड़ा ऊ की मात्रा वाले शब्द सब साथ में है, तो आपको ये आज नोटबुक में करना है। एक बार हम फिर से देख लेते हैं। कमल, कमल, त में आ की मात्रा, ल में आ की मात्रा, तो क्या हो गया? ताला।
ध ध के बाद है ई की मात्रा तो न में जुड़ा है, जुड़ेंगे, न में ई की मात्रा नी, य में आ की मात्रा या, ध, नी, या। फिर है म, छ, ल में ई की मात्रा ली, म, छ, ली, मछली। ग में उ की मात्रा गु, ल में आ की मात्रा लाब, गुलाब गुलाब। नेक्स्ट है प में उ की मात्रा पू, झ में आ की मात्रा झा, पूजा। फिर है ग में उ की मात्रा गु, ड़ में ई की मात्रा ड़ी, य में आ की मात्रा या, गुड़िया गुड़िया। नेक्स्ट है क में री की मात्रा क्री, श, क, कृषक। ओके तो आपको ये नोटबुक में करना है। उसके बाद दूसरे पेज में आपको डेट डालनी है, हेडिंग डालना है स्वर अ से अह। आपको नेक्स्ट पेज में स्वर लिखना है अ से लेकर अह तक। उसके बाद नेक्स्ट पेज में, यही पेज में नहीं, स्वर वाले पेज में नहीं, उसके बाद नेक्स्ट पेज में व्यंजन क से स्र। ओके, फ़र्स्ट पेज में स्वर अ से अह, नेक्स्ट पेज में व्यंजन क से स्र तक आपको आपकी नोटबुक में लिखना है। ओके, आपको आज इतना करना है। Okay, thank you.